भारत सरकार के केंद्रियस मंत्री प्रहलाद सिंग पटेल भारती जंता पार्टी पारशत के प्रतियाशियों के कारलेओं का शुभारम करने के लिए निकले वे नया बाजार नमबर एक में भारती जंता पार्टी कारले का शुभारम करने पहुंचे और वहाँ पर मीडिया से चर्चा के दुरान उन्होंने बातों ही बातों में अपनी बात कही इसके साथ ही उन्होंने भारती जनता पार्टी से बाहर निकल कर पार्टी की गाड़ लाइन से हट कर काम करने वालों और पार्टी से बाहर निकलने के बाद पार्टी के विरूद में काम करने वालों को चित इसलिए कि मुझे लगता है जिनने पचीश वर्स तक भारती जनता पार्टी के संगठन और सत्ता दोनों का उपभोग किया हूँ वो कहीं पर भी प्रत्यक्षा परोक्ष योजना बद्धंग से अगर पार्टी के सामर्त को चुनोती देते हैं उसे नुक्सान पहुचाने की कोशिस करते हैं तो ये बात कारीकरता को बतानी होगी आम आदमें को इस बात का एसास होना चाहिए चुकि मैं जिस वार्ड मैं खड़ा हूँ इस वार्ड मैं पिछले पांस साल पहले इस परिस्ति का छोटे रूप में दर्सन लोगों ने किया था आज वो लगबग पूरा सहर देख रहा है तो ये पीट में छुड़ा भूकने वाले लोग किस विकास की यात्रा की तरफ आगे बढ़ाना चाहते हैं ये कारियला का उद्गाटर है कारियला से संदेश जाते हैं हम रचनात्मक संदेश देने वाले लोग हैं हम उलसने वाले लोग नहीं है लेकिन कोई अगर चुनोती देता है या धोका धड़ी करता है तो बेनकाब करना लोगतंद का सबसे बड़ा अत्यार है और मैं मानता ह कि हमारे जो सोचल मीडिया के एक्टिविस्ट है वो और वाकी लोग जो वो लाइन टेक किये हुए है यही चित्र है और यह सच्चाई आम आदमी को पता चलनी चाहिए और मुझे लगता है कि कार्यालाय का उद्गाटन यह भारती जनता पारिटी का एक उर्जा का केंडर होत करते रहें उनके उस अनुशासन और उस निष्ठा के प्रति मैं नमन करता हूं और उनसे यही प्रार्थना करूंगा कि आप भारती जनता पार्ट्री को आशिरवात देते रही है और आपके आशिरवात का ही पढ़ना में कितनी लंबी यात्रा विजय के साथ चल रही है